किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम सोयाबीन की दो पुरानी किस्मों जे एस पिचानवे साठ और जे एस बीस चौंतीस के बारे में बात करेंगे। इन दोनों वैरायटियों की क्या क्या विशेषताएं हैं, इन दोनों में क्या अंतर है। 2022 में आप अगर सोयाबीन की खेती कर रहे हैं तो इन दोनों वैरायटियों में से कौन सी वैरायटी बेस्ट है। किसान भाइयों, ये दोनों ही वैरायटियाँ पुरानी वैरायटियाँ हैं और मध्य प्रदेश में काफ़ी क्षेत्र पर इनकी बुवाई होती है, क्योंकि इनका जो उपज उत्पादन है वो काफ़ी शानदार मिलता है, जिस कारण ये वैरायटियाँ किसानों की पसंदीदा वैरायटियाँ है। इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे कि इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं और आपको इन दोनों में से कौन सी सोयाबीन की वैरायटी लगाना चाहिए। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। पसंद आने पर लाइक कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो में आगे बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन के बारे में। यह एक पुरानी किस्म है और मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बुआई की जाने वाली किस्म है। मैं खुद भी इस वैरायटी का चयन करता हूं। हर साल हम सोयाबीन की किस्मों के रूप में इस वैरायटी का चयन कर सकते हैं। यह किस्म लगभग पिचासी से नब्बे दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस वैरायटी में सफ़ेद रंग के फूल आते हैं। दाने का रंग हल्का पीला होता है। यह वैरायटी कम बरसात में भी अधिक उत्पादन देने की क्षमता रखती है। इस वैरायटियों में इल्लियों का अटैक थोड़ा कम देखने को मिलता है। अगर आप इस वैरायटी का चयन कर रहे हैं तो इसकी बुवाई आप 15 से 30 जून के मध्य कर सकते हैं। प्रति एकड़ 35 से 40 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। अगर आप उन्नत तरीके से खेती करते हैं तो आप प्रति हेक्टेयर 25 क्विंटल तक उत्पादन ले सकते हैं, जो कि काफ़ी शानदार उत्पादन है। इसके अलावा हम बात करते हैं जे एस पिचानवे साठ सोयाबीन के बारे में। यह भी एक पुरानी किस्म है। मध्य प्रदेश में इसकी काफ़ी ज़्यादा बुवाई होती है। यह किस्म भी लगभग 80 से पिचासी दिन में पककर तैयार हो जाती है। यह कम अवधि में पककर तैयार होने वाली किस्म है। इस किस्म का दाना बड़ा तथा पीले रंग का होता है। दाने के नाभि का रंग हल्का काला होता है। इस वैरायटी में बैंगनी रंग के फूल होते हैं। यह वैरायटी काली दोमट गुणवत्ता युक्त मिट्टी के लिए बेस्ट मानी जाती है। इस वैरायटी से भी आप प्रति एकड़ लगभग 10 से 12 क्विंटल तक उत्पादन ले सकते हैं। मध्य प्रदेश के अलावा गुजरात, महाराष्ट्र आदि क्षेत्रों में इस वैरायटी की बुवाई होती है। लेकिन इस वैरायटी की कुछ कमियां हैं, जिस कारण किसानों को इस वैरायटी का चयन नहीं करना चाहिए। इस वैरायटी में पिछले साल स्टेम फ्लाई और पीला मोज़ेक वायरस का अटैक ज़्यादा हो गया था, जिस कारण पिछले साल यह वैरायटी पूरी तरह से फेल हो गई थी। कई क्षेत्रों में इसका उत्पादन काफ़ी कम निकला था।
इसके अलावा इस वैरायटी में फलियां चटकने की समस्या भी आती है। आखिर में जब हमारी फसल तैयार हो जाती है उस समय हमें तुरंत इसकी कटाई करना होती है। यह कम अवधि की किस्म होती है, जिस कारण अगर आपके क्षेत्र में बारिश ज़्यादा होती है तो अंत में हमारी फसल ख़राब हो सकती है। अब बात करते हैं कि 2022 में आपको कौन सी किस्म लगाना चाहिए और इन दोनों में से कौन सी वैरायटी बेस्ट है। किसान भाइयों, मेरी राय की माने तो आप जे एस पिचानवे साठ के स्थान पर जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन का चयन करें, क्योंकि पिचानवे साठ सोयाबीन के मुकाबले जे एस बीस चौंतीस सोयाबीन का उत्पादन थोड़ा ज़्यादा है और बीस चौंतीस सोयाबीन में बीमारियों का अटैक कम होता है, जिस कारण आप सोयाबीन की खेती से कम स्प्रे में ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी दोनों ही सोयाबीन की वेराइटियाँ जे एस बीस चौंतीस और जे एस पिचानवे साठ के बारे में अंतर बताया है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद। जय किसान।